आज मैं लेकर आई हूँ परवल की ऐसी लाजवाब सब्जी जो अक्सर गांव में बनाई जाती है पार्टी के टाइम। इसे पूड़ी के साथ खाया जाता है और ये मेरी मम्मी की रेसिपी है, मैंने उन्हें बचपन से बनाते देखा है, तो आज मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ शेयर करूँ। तो यहाँ पे मैंने 250 ग्राम परवल लेके अच्छे से धो लिया है इसे और कुछ इस तरह से पतला पतला इसे काटना है, ज़्यादा मोटा नहीं काटना। देखिए मैं किस तरह से काट रही हूँ। इसी तरीके से सारे परवल मैंने काट लिए हैं और इसको बनाने का जो तरीका है थोड़ा सा शायद डिफरेंट हो सकता है, हो सकता है आप भी बनाते हो इस तरह से। तो सबसे पहले कढ़ाई में तीन से चार चम्मच हम तेल ले लेंगे। यहाँ पे हम सरसों का तेल लेंगे और सरसों के तेल को धुआं निकलने तक गर्म कर लेंगे। हाई फ्लेम पे हमें इन परवल के पीसेस को फ्राई करना है। फ्राई करने का तरीका क्या है वो ध्यान से सुन लीजिए। जब हम इन परवल को फ्राई करेंगे तो जो छिलके वाला पार्ट है वो नीचे की तरफ होना चाहिए और जो वाइट वाला पार्ट है वो ऊपर होना चाहिए। इससे क्या होगा, जो पीछे का छिलका है वो गोल्डन ब्राउन हो जाएगा और इससे जो परवल है वो क्रिस्पी लगता है और तभी ये ज़्यादा टेस्टी लगता है। अगर ये क्रिस्पी नहीं होगा ना इसका छिलका तो सब्ज़ी खाने में मज़ा ही नहीं आएगा। तो इस तरह से इसे मैं फ्राई होने देती हूँ। तब तक यहाँ पे मैंने एक आलू ले लिया है बड़े साइज़ का, आप चाहे तो छोटे-छोटे आलू भी ले सकते हैं। अब इसे भी हमें उसी शेप में काटना है जिस शेप में हमने परवल को काटा था और इसे भी थोड़ा पतला-पतला ही काटना है, ज़्यादा मोटा हमें नहीं काटना है। तो कुछ इस तरह से हम आलू को काट लेंगे और तब तक हम अपना परवल चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो हमारे परवल है वो काफ़ी अच्छे से फ्राई हो गए हैं, गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। इस तरीके से आपको, अ, फ्राई करना। आप इसका छिलका देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो मेन क्या है इसमें कि छिलका इसका ज़रूर गोल्डन ब्राउन होना चाहिए, तभी ये खाने में टेस्टी लगेंगे और काफ़ी क्रंची लगते हैं सब्जी में। अब क्या करेंगे, जो तेल बचा हुआ है ना, इसमें जो हमने आलू काट के रखे हैं, इन आलूओं को हमें फ्राई करना है गोल्डन ब्राउन होने तक।
आलू को भी हमें हाई फ्लेम पे ही फ्राई करना है और परवल को भी हाई फ्लेम पे फ्राई करना है। अगर स्लो फ्लेम पे आप फ्राई करेंगे तो ये क्रिस्पी बिल्कुल नहीं होंगे, इसलिए हमेशा हाई फ्लेम पे फ्राई करें। और जैसे इस पे गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए इसे हमें निकाल लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आलूओं पे भी अच्छा सा कलर आ गया है। बस इस तरह से इन्हें हम निकाल लेंगे। और चलिए अब सब्जी बनाना तैयार करते हैं, कैसे शुरू करना है वो देख लीजिए। तो यहाँ पे जो तेल है ना वो ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया, तो मैं थोड़ा सा तेल, बहुत ज़्यादा तेल नहीं, दो चम्मच तेल मैं इसमें और डाल रही हूँ और तेल को फिर से तेज़ गरम कर लेंगे। और यहाँ पे मैं सरसों का तेल ही इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि इसी में टेस्टी बनती है सब्जी। एक टीस्पून यहाँ पे मैंने ज़ीरा ऐड कर दिया है और जीरे को हल्का सा फ्राई कर लेंगे। अब इसके अंदर मैं बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड कर रही हूँ, सिर्फ एक टीस्पून। एक टीस्पून यहाँ पे कद्दूकस किया हुआ अदरक ऐड कर रही हूँ और इसे भी हम पका लेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। तो यहाँ पे जैसे इसका जो कलर है वो चेंज हो जाएगा, हम इसके अंदर दो प्याज डालेंगे बारीक कटी हुई। आप चाहे तो ये सारी चीज़ें पीस के भी ऐड कर सकते हैं, बहुत लोग नहीं पसंद करते हैं कटा हुआ, तो वो इसमें पीस के भी ऐड कर सकते हैं और चाहे तो इस तरह से बारीक काट के भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगली चीज़ जो मैं ऐड करने वाली हूँ वो है चुटकी भर हींग। जो हींग होती है वो डाइजेशन के लिए अच्छी होती है और ज़्यादातर सब्जियों में मैं इसे यूज़ करती हूँ। अब इसके अंदर स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे। नमक पहले ऐड करने से जो प्याज है वो जल्दी फ्राई हो जाएगी, उसका कलर बहुत जल्दी चेंज हो जाएगा क्योंकि वो पानी छोड़ देती है। यहाँ पे मैं इसे हाई फ्लेम पे ही फ्राई कर रही हूँ और जिससे कि ये जल्दी हमारी प्याज जो है वो गोल्डन ब्राउन हो जाए। बस इस तरह से चलाते रहेंगे, दो से तीन मिनट में ही इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे जो प्याज है इसका कलर चेंज हो गया है, कुछ दे इस तरह से गोल्डन ब्राउन हो जाना चाहिए, बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है, बस थोड़ा सा लाल हो जाए। इसके बाद हम इसमें दो टमाटर की प्यूरी ऐड कर देंगे। आप चाहे तो बारीक टमाटर भी काट के इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे पीस के डाला है क्योंकि मेरा जो बेटा है वो टमाटर पसंद नहीं करता है अगर उसकी सब्जी में टमाटर आता है। तो यहाँ पे इसे मैं भुनने देती हूँ और साथ में कुछ मसाले भी ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं ऐड कर रही हूँ लाल मिर्च। यहाँ पे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्च ऐड कर सकते हैं। मैं एक टीस्पून के करीब लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ। हाफ टी स्पून में यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ। टू टीस्पून में यहाँ पे धनिया पाउडर ऐड करूँगी। और जो गरम मसाला है वो हम लास्ट में ऐड करेंगे, अभी नहीं ऐड कर रहे हैं। तो इसको हमें भूनना है और साथ ही थोड़ा सा कलर के लिए मैं यहाँ पे देगी मिर्च ऐड कर रही हूँ, जो कि टोटली ऑप्शनल है, डालेंगे तो सब्जी का कलर अच्छा आएगा। अब इस मसाले को हमें अच्छे से भूनना है। जितने अच्छे से भुनाई करेंगे उतना अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ा सा मैंने पानी डाल दिया क्योंकि ये काफ़ी सूखा था, अगर ज़्यादा सूखा होगा तो मसाले जल जाते हैं। थोड़ा सा दो से तीन चम्मच पानी डाल के मैं इसकी भुनाई करने वाली हूँ जब तक कि ये तेल ना छोड़ दे। तो यहाँ पे गैस जो है वो भी मैंने मीडियम पे रखी हुई है, बस इसे चलाते जाएंगे। और यहाँ पे देखिए दो से तीन मिनट में ही हमारा मसाला भून चुका है और इसने तेल छोड़ दिया है। अब इसके बाद हमें क्या करना है, जब मसाला अच्छे से भुन जाए उसके बाद हमें ये जो हमने सब्जियां फ्राई करके रखी थी वो इसके अंदर ऐड कर देनी है। इस सब्ज़ी को बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है क्योंकि ऑलरेडी हम जो सब्जियां हैं फ्राई करके डाल रहे हैं तो हाफ डन हो जाती है, यानी कि आधी पहले ही पक जाती हैं, तो बहुत देर तक इसे पकाना नहीं पड़ता है। इस सब्ज़ी को भी मैं साथ में मसालों के भून रही हूँ जिससे मसालों का फ्लेवर सब्ज़ी के अंदर आ जाए। दो मिनट भूनने के बाद अब इसके अंदर मैं पानी ऐड करूँगी।
पानी बहुत ज़्यादा मैं ऐड नहीं कर रही हूँ क्योंकि ये जो सब्ज़ी होती है इसमें बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं होती है, लटपटी सी ग्रेवी होती है। आप चाहें तो इसमें थोड़ी ग्रेवी ज़्यादा रख सकते हैं, बट मैं इसे जैसे बनती है वैसे ही बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक से सवा गिलास के करीब पानी ऐड किया है। इसे मैं ढक दूँगी और मीडियम फ्लेम पे इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि हमारे आलू गल ना जाएं। तो यहाँ पे आलू जो है वो गल चुके हैं। अब मैं इसमें गरम मसाला डाल रही हूँ। तो टू टीस्पून के करीब मैं यहाँ पे गरम मसाला डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और एक बार फिर से दो मिनट के लिए हम इसे ढक कर पका लेंगे ताकि मसाला भी अच्छे से पक जाए। दो मिनट हो चुके हैं, हमारी सब्जी जो है वो रेडी हो चुकी है। ऊपर से तेल भी नज़र आने लगा है। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे हरा धनिया। हरा धनिया डालने के बाद हमारी जो सब्जी है वो कंप्लीट हो गई है और अब इसे हम सर्व कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी मज़ेदार ये सब्जी लग रही है, देखने में कितनी बढ़िया लग रही है, बनाने में तो बहुत ही आसान है। इसे गांव में मेरी मम्मी जो है जब गांव में रहती थी वो बताती थी कि इस तरह से सब्जी को बनाया जाता था आलू परवल की। जब मेहमान आते थे इसे पूड़ी के साथ सर्व किया जाता था। अगर आपको पसंद आए तो वीडियो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।